पहला फालतू काम जो हम सबेरे ही सबेरे करते हैं जिसमें देश का सत्तर हजार करोड रुपए खर्च हो जाता है फालतू का है बिलकुल वो काम है चाए पीना सबेरे उठके चाए सुड़कने लगते और कई तो ऐसे महान लोग है बिना ठटी जाए चाए पीने लगते हैं वो तो मुझे कहते हैं कि चाए पिओ नहीं तो ठटी भी नहीं उतरती संडास नहीं जा सकते हैं इसलिए चाए पहले पीते हैं उनको बैट टी चाहिए बिस्तर पे चाए चाए और इसमें खर्चा कितना होता है एक किलो चाए डेड़ सो रुपई की है हर साल भारत के लोग सत्तर करोड किलो ग्राम चाए पी जाते हैं सोचो कितना पैसा खर्च करते हैं फालतू है और ये फालतू इसलिए भी है कि चाई पी पी के अपना शरीर खराब होता है ज्यादा चाई पीओगे नशा हो जाएगा नशा पता है किस बात का रोज चाई पीनी पड़ेगी एक दिन न पीएं तो सिर में दर्द हो जाएगा बहुत लोग मुझे कहते हैं एक दिन भी चाई न मिले तो सिर गूमने लगता है तो ऐसा नशा किस काम का और दूसरी समस्या चाई पीओ तो पेट खराब चाई से पेट खराब पता है कैसे होता है चाई में कुछ केमिकल है एक केमिकल है उसका नाम है कैफीन दूसरा है निकोटिन तीसरा है टैनिन ऐसे अठारे बीस केमिकल है चाय में ये सब पेट में जाके अमलता बढ़ाते हैं अमलता समझते हैं एसिडिटी पेट में वैसे ही गैस एसिड बनता है अमल बनता है चाय पियो तो और ज़्यादा बनता है और पेट में जब अम्ल जादा बनने लगता तो वो खून में चला जाता है खून की अम्लता जब बढ़ती है तो असी रोग आते हैं शरीर में गुटने दुखना, कमर दुखना, कंदा दुखना, जोडों में दर्द होना, हर्ट अटेक होना फिर कई बार ब्रेन हेमरेज होना, खराब से खराब रोग, शरीर के खून की अम्लता बढ़ने के बादी आते हैं और ये अम्लता सबसे ज़्यदा चाए से बढ़ती है, तो क्यों फाल तूमें पीना, मत पियो आदमी को छोड़ कर कोई चाए नहीं पीता, मैंने बहुत बार कुत्य को पिला के देखा, नहीं पीता गाय को पिलाया नहीं पीती, भैस को पिलाया वो भी नहीं पीती, कोई जानवर चाए नहीं पीता, पक्षी भी नहीं पीते दूद पीते हैं दही खा लेंगे पानी पीलेंगे चाय नहीं पीता कोई ये मनुष्य मूर्ख है जो पीता रहता है अकेला नहीं पीता हर घर में आने वाले को पिलाता है तू भी पी अपनी आतें जलाते हैं पेट जलाते हैं पैसा बरबाद करते हैं स्वास्त खराब होता है चाय पीने वालों को भूख नहीं लगती जिनको भूख नहीं लगेगी शरीर मजबूत नहीं होगा कमजोर होगा कमजोर होगा तो बीमारिया इसलिए मत पिओ आप चाय छोड़ दो सारा देश चाय छोड़ दे सत्तर हजार करोड रुपई देश के बच्चते हैं तो आप छोड़ दो कोई भी भारत के महापुरुष ने चाय नहीं पी कभी भी महात्मा गांदी सरदार पटेल सुभाश चंद्रबोस चंद्रशेकर आजाद शहीद भगत सिंग उधम सिंग किसी ने चाय नहीं पी आप क्यों पी रहे हो बंद करो तो आप बोलो के फिर क्या पी है चाय की जगे मैं आपको बताता हूँ दूद पीओ आप बोलेंगे जी दूद पीने से क्या लाव है दो लाव है चाय बिकना अगर कम हो जाए दूद बिकना बढ़ जाए तो दूद बिकेगा तो जानवर जादा पालने पड़ेंगे तो मुनाफ़ा सब किसानों को मिलने लगेगा और चाय का मुनाफ़ा मिलता है जादा से जादा विदेशी कमपनियों को हमारे देश में झो चाए बिक रही है न वो सबसे जादा बेचने वाली कंपनी है बुरुक बॉर्ण एक है लिप्टन एक है टी सिटी एक है आई टी सी यह सब विदेशी कंपनिया तो ज़्यादा चाय बिकती है तो मुनाफा विदेशियों को मिलता है ज Secights दूद बिकेगा, मुनाफ़ा किसानों को मिलेगा, तो क्या अच्छा है दूद बिके तो दूद पियो चाए बंद को ठीक है, अब कुछ लोग कहते हैं चाए की तलब लगे तो क्या करें उसका रास्ता मैं बताता हूं आप, बहुत अच्छा रास्ता